इस सेगमेंट में हम लोग डिस्कस करेंगे adiabatic Process. Adiabatic Process यानी रुद्धोष्म प्रक्रम। ये सभी प्रकार के थर्मोडायनेमिक प्रक्रम में से ये सबसे इंटरेस्टिंग प्रक्रम मुझे यही लगता है। इससे पहले के टॉपिक में हम लोग सारे प्रक्रम जो हैं वो पढ़ चुके हैं, यानी जैसे आइसोबारिक यानी समदाबी, आइसोकोरिक यानी समायतनिक, साइक्लिक प्रोसेस, चक्रीय प्रक्रम, फ्री एक्सपेंशन मुक्त प्रसार, और जस्ट इससे पहले के टॉपिक में हम लोग आइसोथर्मल यानी समतापी प्रक्रम पढ़ चुके हैं। आज हम लोग ये लास्ट प्रोसेस पढ़ेंगे एडियाबैटिक यानी रुद्धोष्म प्रक्रम। बहुत ही इंटरेस्टिंग है और मेरा सबसे ये फेवरेट है समझाने में भी, और आपको भी ये पूरा प्रोसेस समझ के बहुत अच्छा लगेगा। देखिए adiabatic Process क्या होता है? The process in which total heat of the system remains constant is called adiabatic process. यानी वह प्रक्रम जिसमें निकाय का ऊष्मा नियत रहता है उसे रुद्धोष्म प्रक्रम कहते हैं। माने कोई प्रक्रम, कोई थर्मोडायनेमिक प्रक्रम इस प्रकार से हो कि उसके होने के दौरान निकाय का कुल ऊष्मा नियत रहे, यानी निकाय को न तो बाहर से ऊष्मा दिया जाए और न निकाय से ऊष्मा बाहर लिया जाए। यानी adiabatic Process का जो सिग्नेचर स्टेप है वो क्या है? Q is equal to constant. अब Q is equal to constant है यानी पूरे प्रक्रिया के दौरान ऊष्मा में परिवर्तन हुआ ही नहीं, यानी चेंज इन हीट यानी डेल्टा Q इक्वल टू क्या हो गया? जीरो। अरे भाई मान लीजिए किसी निकाय था और निकाय का इनिशियल ऊष्मा Q1 था हीट, फिर प्रोसेस हुआ उसका हीट मान लीजिए Q2 हो गया। अगर वो adiabatic Process होगा तो Q1, Q1 equal to क्या होना चाहिए? Q2। तो जब Q1 equal to Q2 होगा तो Q2 minus Q1 equal to क्या होगा? जीरो। यानी डेल्टा Q यानी हीट में होने वाला परिवर्तन क्या होगा? जीरो। और चूंकि यहां पे Q constant है तो आप इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो dQ बराबर किसी भी कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है तो dQ बराबर क्या हो गया? जीरो। यानी इस adiabatic Process का सिग्नेचर स्टेप क्या है? Q इक्वल टू कांस्टेंट या delta Q equal to zero या dQ इक्वल टू जीरो। याद रखिएगा, ये नहीं कि dQ इक्वल टू कांस्टेंट लिख दे, गलत हो जाएगा। Q इक्वल टू कांस्टेंट, ठीक है, उष्मा कांस्टेंट है, उष्मा नियत है, उष्मा में होने वाला परिवर्तन जीरो है। ये होता है adiabatic Process. अब यहां पे हम लोग first law of thermodynamics use करते हैं, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। लेकिन उससे पहले ये, ये पहले ये इसका पीवी डायग्राम पढ़ के खत्म करते हैं। देखिए ये मैं वैसे भी पढ़ा चुका हूं पीवी डायग्राम वाले में। देखिए adiabatic Process के लिए ये इक्वेशन जिसे पॉइजन्स इक्वेशन कहते हैं, ये एप्लीकेबल होता है। क्या होता है पॉइजन इक्वेशन? पीवी के power gamma equal to constant. तो यहां से क्या मिलेगा? P is inversely proportional to one by V के पावर गामा। अब यहां पे एक चीज याद रखिएगा, गामा जो होता है इसको एटॉमिसिटी बोला जाता है और ये होता है सीपी बटे सीवी। सीपी क्या है?
Specific heat at constant pressure और सीवी क्या है? Specific heat at constant volume. यानी सीपी मतलब स्थिर दाब पर गैस की विशिष्ट ऊष्मा और ये स्थिर आयतन पे गैस की विशिष्ट ऊष्मा। और आप लोग जानते हैं सीपी की वैल्यू सीवी से ज्यादा होती है। आप लोग इसी से रिलेटेड एक मेयर का सूत्र भी तो पढ़े हैं, Mayer's formula CP minus CV equal to R, gas constant R, वही वाला ये सीपी सीवी है। अब चूंकि सीपी का मान सीवी से ज्यादा होने वाला है तो गामा का मान हमेशा एक से कम आएगा, यानी P is inversely proportional to one by V के पावर गामा है और गामा का मान वन से ज्यादा होगा तो मान लीजिए गामा का मान टू है तो क्या इक्वेशन मिला, P is inversely proportional to one by V square. Gamma का मान अगर टू आया तो वैसे वो मोनोएटॉमिक, डाइटॉमिक और ट्राइटॉमिक के लिए गामा का वैल्यू अलग अलग होता है, वो हम लोग बाद में कैलकुलेट करेंगे। मान लीजिए कि टू है तो ये इस प्रकार का अगर ग्राफ है तो आप जान रहे हैं ये बड़ी तेजी से डिक्लाइन करेगा अगर एक्स एक्सिस के अलोंग वॉल्यूम चेंज हो। देखिए वॉल्यूम में थोड़ा सा भी इंक्रीमेंट प्रेशर को बहुत तेजी से डिक्रीज करेगा क्योंकि यहाँ पे ये पावर है गामा। समझ में आया? तो ये इस प्रकार से। अच्छा इसी में मुझे आइसोथर्मल बनाना हो ना तो आइसोथर्मल ऐसे बनेगा, ऐसे। आइसोथर्मल का स्लोप क्या होता है ना, स्लो होता है, धीरे धीरे वॉल्यूम बढ़ाने पे धीरे धीरे प्रेशर घटता है, लेकिन एडियाबैटिक में स्लोप बहुत ही तेजी से घटता है स्लोप। और एक्चुअल में ये ग्राफ से जब आप गामा निकालेंगे तो गामा इक्वल टू आता है slope of slope of adiabatic curve बटे स्लोप ऑफ आइसोथर्मल कर्व, ये याद रखिएगा। तो चलिए इस इससे हम लोग हटते हैं, ये थोड़ा सा अलग था, ये इस चीज से हटिए और फिर से यहाँ पे आइए। अब हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics लगाते हैं, तो डी क्यू इक्वल टू क्या मिला, D W plus D U. अब आप लोग जानते हैं Adiabatic Process के लिए डी क्यू बराबर क्या है, जीरो। तो यहां से एक बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट निकल के आया, D U equal to minus D W. अब आप लोग कहेंगे इसमें कौन सी बेहतरीन चीज है, इसी में तो पूरा राज छिपा हुआ है। देखिए ये इक्वेशन क्या कह रहा है, ये इक्वेशन कह रहा है डी यू यानी change in internal energy, change in work यानी वर्क डन के निगेटिव के बराबर है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अगर अगर किसी गैस को, अच्छा डी डब्ल्यू को मैं यहां पे जरा ऐसे लिख देता हूं, देखिए माइनस डी डब्ल्यू को क्या लिख सकते हैं, पी इंटू डी वी लिख सकते हैं। अब देखिए अगर किसी भी गैस को एडियाबैटिकली कंप्रेस्ड यानी रुद्धोष्म प्रक्रिया के तहत कंप्रेस्ड, एडियाबैटिकली का मतलब होता है सडनली अचानक तेजी से कंप्रेस यानी दबाया जाए तो उसका टेम्परेचर इंक्रीज करेगा। कैसे, वो यही फॉर्मूला बताएगा। देखिए कैसे, अगर आप एडियाबैटिक कंप्रेशन में किसी गैस को अचानक तेजी से दबाते हैं तो उसका आयतन क्या होगा, घटेगा। आप गैस को तेजी से दबाएं ना, कंप्रेस किए तो उसका आयतन क्या होगा, घटेगा, यानी डेल्टा वी क्या होगा, निगेटिव। देखिए इसको ऐसे समझिए, मान लीजिए ये एक पिस्टन है, पंप, जो साइकिल में हवा भरने वाला पंप होता है, इसमें ये गैस भरा हुआ है। अब इस गैस का मान लीजिए इनिशियल आयतन V1 है। अब इस पिस्टन को आपने बहुत तेजी से अचानक गैस को कंप्रेस किया और पिस्टन मान लीजिए यहां तक आके घट के आ गया, तो अब इसका आयतन घट के कितना हो गया, V2।
तो जब आप change in volume delta V equal to V two minus V one निकालेंगे तो वो क्या आएगा, वो नेगेटिव आएगा, क्योंकि V2 की वैल्यू कम है, V1 की वैल्यू ज्यादा होगी, क्योंकि आपने गैस को कंप्रेस किया है, दबाया है, और वो भी एडियाबैटिकली, धीरे धीरे नहीं, अचानक बहुत ही तेजी से झटके में। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जब डेल्टा वी नेगेटिव आ गया तो यहां पे आप डेल्टा वी को नेगेटिव रखेंगे तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, यानी डेल्टा W is equal to, अच्छा दूसरी तरह से इसमें समझाया हूं, देखिए डेल्टा वी नेगेटिव है तो delta W P into delta V भी नेगेटिव हो जाएगा। मैं जो समझा रहा था वो भी सही है, लेकिन जैसे मैं नोट्स बनाया हूं ऐसे समझिए। डेल्टा वी एडियाबैटिक कंप्रेशन के लिए नेगेटिव है तो delta W equal to P into delta V ये भी नेगेटिव हो जाएगा। तो जब डेल्टा डब्ल्यू ही नेगेटिव हो जाएगा तो ये डेल्टा डब्ल्यू अगेन नेगेटिव हो गया है तो नेगेटिव का नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। नहीं समझ में आया? देखो दोबारा समझिए, देखिए सुनिए, यहां से समझिए। ये तो समझ में आ गया कि एडियाबैटिक कंप्रेशन के लिए चेंज इन वॉल्यूम नेगेटिव है, तो चलिए सीधे इसी फॉर्मूले में रखिए, माइनस ये पी, तो डेल्टा वी जब आप नेगेटिव रखेंगे तो इसका नेगेटिव इस नेगेटिव को क्या कर देगा, पॉजिटिव, यानी डेल्टा यू यानी डी यू इक्वल टू क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया, सॉरी पॉजिटिव हो गया। किसके लिए, एडियाबैटिक कंप्रेशन। तो डेल्टा यू पॉजिटिव होने का मतलब हुआ change in internal energy positive है, यानी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन पॉजिटिव हुआ है, मतलब आंतरिक ऊर्जा बढ़ी है, इसका मतलब तापमान बढ़ा है। यही देखिए यहां पे लिखा है delta U equal to negative of negative D W, और ये पॉजिटिव आ जाएगा, इसका मतलब इंटरनल एनर्जी बढ़ा है, इंटरनल एनर्जी इंक्रीज हुआ है, इसका मतलब तापमान भी बढ़ा है। और आप लोग जानते हैं जब आप साइकिल से, पंप से साइकिल में हवा भरते हैं या हवा को जब भी एडियाबैटिकली कंप्रेस किया जाता है तो आप देखे होंगे ये जो पिस्टन होगा वो क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है, क्योंकि इसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ जाती है और इसका तापमान बढ़ जाता है। अच्छा, आप लोग सोचे होंगे इसको अचानक क्यों दबाया जाता है। अचानक इसलिए दबाया जाता है कि ये अंदर का जो ये सिस्टम है, जो गैस है, इसको मौका ही ना मिले कि ये सराउंडिंग से उष्मा ले सके या स-, ये सराउंडिंग को उष्मा दे सके, इसीलिए तो उष्मा एक्सचेंज का समय नहीं मिल पाता, तो डेल्टा क्यू हो जाता है जीरो और तापमान, इंटरनल एनर्जी बढ़ जाती है, इंटरनल एनर्जी बढ़ेगा तो तापमान भी बढ़ जाएगा। तो आप तापमान बढ़ेगा तो भले ही वो उष्मा का बाद में एक्सचेंज हो, पर जब तक प्रोसेस हुआ तब तक तो हीट में एक्सचेंज नहीं ना हुआ। यही देखिए यहां पे बताया गया है। अतः जब किसी गैस को एडियाबैटिकली कंप्रेस्ड यानी दबाया जाता है अचानक तेजी से, तो उसका आंतरिक ऊर्जा तथा तापमान बढ़ जाता है। अब इसका उल्टा समझते हैं, इसमें आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। If a gas is adiabatically expands, अगर किसी गैस को अचानक एडियाबैटिकली एक्सपेंड कराया जाए, फैलाया जाए, सबसे अच्छा एग्जांपल आपको लेता हूं।
मान लीजिए कोई दो एग्जांपल लेंगे, पहले एक गुब्बारा का ले लेता हूं। ये गुब्बारा है, ये गुब्बारा में हवा भरा हुआ है। अब हम क्या करते हैं, एक छोटा सा पिन लेके अचानक इस गुब्बारे में पिन करते हैं और गुब्बारा फट जाता है। तो गुब्बारा जैसे ही फटेगा, इसकी जो अंदर की गैस है वो तेजी से एक्सपेंड करेगी बाहर की ओर। यानी ये जो ये ये घटना इतना तेजी से हुआ कि इसको समय ही नहीं मिल पाया कि ये सराउंडिंग से उष्मा ले सके या सराउंडिंग को उष्मा दे सके। जैसे ये गुब्बारा फटा ना, तो फटा तो क्या बाहर से उष्मा लिया? नहीं। या ये पूरी की पूरी फट के जब ये गैस के एक्सपेंशन की प्रक्रिया हुई, देखिए एक्चुअल में यहाँ होता क्या है कि गैस, अगर ये गुब्बारा फटा तो गैस तेजी से एक्सपेंड कर रहा है, तो गैस अगर फैल रहा है, एक्सपेंड कर रहा है, तो जरूर इसको उष्मा मिलना चाहिए, तभी तो ये एक्सपेंड करना चाहिए। लेकिन यहां पे तो उष्मा मिला ही नहीं। ये गुब्बारे का फटना इतना तेजी से हुआ कि गैस, इस गैस को इतना समय ही नहीं मिल पाया कि ये बाहर से उष्मा लेके फैल सके। लेकिन फिर भी ये गैस फैला। तो कैसे फैला? ये अपने आंतरिक ऊर्जा का प्रयोग करके फैला। तो आंतरिक ऊर्जा कम हो जाना चाहिए, और आंतरिक ऊर्जा कम हो जाएगा तो तापमान भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। मैथमेटिकली हम लोग देखेंगे, पहले प्रैक्टिकली समझिए। सुनिए, मैं भले ही रिपीट कर रहा हूं पर एक बार और समझा रहा हूं इसको। देखिए, कोई मान लीजिए गुब्बारा, या इस बार थोड़ा सा एग्जांपल बदल देते हैं, साइकिल का ट्यूब है, टायर है, टायर में हवा भरा हुआ है, अचानक टायर फटता है, टायर अचानक फटा, तो जब टायर फटा और इसमें की जो गैस है, जो हवा है, वो तेजी से बाहर वायुमंडल में, एटमॉस्फेयर में फैल गया, एक्सपेंड कर गया। तो उसके एक्सपेंशन की प्रक्रिया इतनी तेज हुई कि इसको समय ही नहीं मिला कि ये सराउंडिंग से, अपने परिवेश से बाहर से उष्मा लेके फैल सके, क्योंकि गैस तो फैला है, ये कंफर्म है। अगर ये बाहर से उष्मा लेके फैलता तो बात अलग थी, पर प्रक्रिया एडियाबैटिकली हुई है तो ये बाहर से उष्मा नहीं ले पाया है, फिर भी गैस फैला है। तो कहां से फैला, कहां से इसके पास एनर्जी आई? तो ये गैस फैला है, इसका मतलब अपनी अंदर की जो आंतरिक ऊर्जा है उसका प्रयोग करके ये एक्सपेंड हुआ है। तो अपनी खुद की आंतरिक ऊर्जा ये यूज करके ये फैला है, एक्सपेंड किया है, तो इसकी आंतरिक ऊर्जा घट गई, और आंतरिक ऊर्जा घट गई तो इसका तापमान कम हो जाएगा। इसीलिए जब टायर या गुब्बारा अचानक फटता है, आप उसको टच करेंगे तो आपको ठंडा लगता है। आप बर्थडे मनाए होंगे किसी का, जब गुब्बारा फोड़ते हैं, बर्थडे मनाते हैं, तो जरा जो फूटे हुए गुब्बारा है उसको पकड़ के जरा आप टच करिए कि जब गुब्बारा में हवा रहता है तो उस समय जो उसका टेम्परेचर है, और जब गुब्बारा अचानक फटता है तो उसको जरा टच करिए, अपने स्किन पे रखिए, आपको वो गुब्बारा काफी ठंडा महसूस होगा। ठंडा इसीलिए महसूस हुआ है कि अच्छा एक, एक चीज और, अगर उसको बाहर से हम हीट दे के एक्सपेंड कराते गैस को तो उसका तापमान कम नहीं होता। अगर मान लीजिए इसमें, इस मान लीजिए ये कोई, कोई सिस्टम है, इस सिस्टम में गैस भरा है, आप इसको गर्म करते हैं यानी बाहर से हीट देते हैं, तो ये गैस क्या करेगा, फैलेगा, एक्सपेंड होगा।
हीट पाके। तो जब ये बाहर से हीट आप इसको दे के एक्सपेंड कराएंगे तब इसकी थोड़ी इंटरनल एनर्जी कम होगी और इसका तापमान कम होगा। अरे भाई तब तो ये बाहर से उष्मा ले रहा है और बाहर से उष्मा ले रहा है तो वो adiabatic Process होगा ही नहीं, क्योंकि उष्मा ना तो लेना है ना तो देना है। तो अब यही मैथमेटिकली देख लीजिए, एडियाबैटिक एक्सपेंशन में डेल्टा वी यानी डीवी इक्वल टू क्या होता है, पॉजिटिव, क्योंकि एक्सपेंड कर रहा है। पहले मान लीजिए ये छोटे से गुब्बारे में हवा भरी थी तो आयतन वी वन था, फिर जब ये हवा एक्सपेंड किया तो इसका आयतन बढ़ के वी टू हो गया, तो यानी यहाँ पे एक्सपेंशन में आयतन बढ़ रहा है तो डेल्टा वी यानी चेंज इन वॉल्यूम क्या होगा, पॉजिटिव होगा। अब ये पॉजिटिव हो गया तो वर्क डन डीवी भी पॉजिटिव होगा, सॉरी डी डब्ल्यू भी पॉजिटिव होगा, डीवी तो पॉजिटिव है ही, तो डी डब्ल्यू पॉजिटिव हुआ तो यहाँ पे इस फॉर्मूले में जाएंगे तो ऑलरेडी, ऑलरेडी डी डब्ल्यू पॉजिटिव है, लेकिन एक निगेटिव पहले ही से लगा हुआ है, तो यहाँ पे ओवरऑल डी यू क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। समझ में आया ना? देखिए डी यू बराबर क्या आया है, माइनस डी डब्ल्यू आया है। अब इसको हम लिख सकते हैं minus P into delta V. अब डेल्टा वी पॉजिटिव है तो ये overall P into delta V positive होगा, लेकिन ये माइनस है तो डी यू ओवरऑल क्या हो गया, नेगेटिव। यानी इस प्रक्रिया में, किस प्रक्रिया में, जब एडियाबैटिक एक्सपेंशन हो, अचानक कोई चीज एक्सपेंड करे कोई गैस, तो उसकी इंटरनल एनर्जी क्या होगी, घटेगी, क्योंकि डी यू नेगेटिव आया है और इंटरनल एनर्जी घटेगी तो तापमान भी घटेगा। ठीक है, अतः जब कोई गैस एडियाबैटिकली एक्सपेंड होता है तो उसका आंतरिक ऊर्जा तथा तापमान क्या हो जाता है, कम हो जाता है। समझ में आया? आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। क्लियर? अच्छा एक चीज और यहाँ पे, आ, आ, यहाँ पे फिर से ये ऊपर आते हैं, ये जो फाइनल फॉर्मूला मिला D U equal to D W, इससे आपको क्या दिखाई दे रहा है? इससे आपको दिखाई दे रहा है कि जो, आ, जो वर्क हो रहा है, जो भी कार्य हो रहा है या सिस्टम जो भी कार्य कर रहा है वो अपने इंटरनल एनर्जी के कॉस्ट पे कर रहा है। अगर वो एडियाबैटिकली एक्सपेंड हो रहा है तो अपनी खुद की आंतरिक ऊर्जा को खर्च करके एक्सपेंड हो रहा है। और इसी adiabatic Process को कार्नोट ने पकड़ा था अपना कार्नोट इंजन बनाने के लिए। ठीक है, उन्होंने एडियाबैटिक, आइसोथर्मल और साइक्लिक प्रोसेस, तीन प्रोसेस को पकड़ के कार्नोट इंजन बनाया था। क्यों, ये मैं पिछले के लेक्चर्स में बताया हूं, और जब कार्नोट इंजन पढ़ाऊंगा तो दोबारा बताऊंगा, पर अब यहाँ पे नहीं, यहाँ रहने दीजिए क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। आई होप आपको ये लेक्चर काफी पसंद आया होगा, adiabatic Process. ठीक है, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।